आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। GSTR-9 9C पुराने सालों की फाइल करे या नहीं करे, उनके जो नोटिस आ रहे हैं उनका क्या करें। एक ये नोटिस हमारे पास आया हुआ है जो कि नोटिस बिल्कुल गलत है, ठीक है। कैसे गलत है वो हम आपको बताएंगे। यहाँ पर एक ये नोटिस आया 28 नवंबर 2022 को, ठीक है, GSTR-3A के अंदर। नोटिस क्या कहता है कि भाई आपको हम नोटिस भेज रहे हैं अंडर सेक्शन 46 के अंदर नोट फाइलिंग, कि भाई आपने रिटर्न्स की फाइलिंग नहीं करी है तो हम आपको नोटिस भेज रहे हैं। कौन सी रिटर्न है? 18-19 की 9 और 9C है। अब क्वेश्चन ये आता है, जब ये नोटिस आया है तो क्या हम इसकी रिटर्न फाइल कर दें? अब अगर 18-19 की आप रिटर्न फाइल करने की सोच रहे हो 9 और 9C, तो 18-19 की ड्यू डेट क्या थी 9 और 9C की? 18-19 की ड्यू डेट अगर आप देखोगे तो भाई निकल कर आएगी जो ओरिजिनल ड्यू डेट होगी वो 31 दिसंबर 2019 होगी। अब लॉ क्या कहता है? लॉ ये कहता है कि भाई विद इन 3 इयर्स आप फाइल कर देना, और अगर आपने 3 सालों के अंदर फाइल नहीं करी तो हम तुम्हें आगे रिटर्न फाइल करने नहीं देंगे। मतलब कि 2022 तक फाइल कर देनी थी लेकिन नहीं करी, अभी वो लॉ अप्लाई नहीं हुआ तो आप इसे आज भी फाइल कर सकते हो। अब मुद्दा ये है तो सर इसे ऐसा करते हैं आज ही फाइल कर देते हैं। तो जब आप इसे आज ही फाइल करने जाओगे, नोटिस आया हुआ है आपके पास, आज ही फाइल करने जाओगे तो इस पर लेट फीस लगेगी, और जब इस पर लेट फीस लगेगी वो बहुत हैवी होगी क्योंकि सेक्शन 47 ने लेट फीस की बात करी है। अब एक चीज़ और है कि सर अभी तो प्रेस रिलीज आई थी, उस प्रेस रिलीज में एक लाइन लिख दी इन्होंने, क्या लिख दी? Amnesty in respect of pending return in form GSTR 4, 9 and 10, कि भाई इन वाली रिटर्न्स को अभी आप फाइल मत करो, अगर आप फाइल कर देते हो तो हमारे को कोई मतलब नहीं, लेकिन अगर आपकी ये पेंडिंग रिटर्न्स है तो हम इसके लिए कोई एमनेस्टी स्कीम ला रहे हैं। भाई जब तुम एमनेस्टी स्कीम ला रहे हो, लार्ज टैक्स पेयर्स को बेनिफिट दे रहे हो, तो लाओ ना, रोका किसने, लाते क्यों नहीं, कब लाओगे? क्योंकि अगर आप ये एमनेस्टी स्कीम ले आओगे तो जिन लोगों की पेंडिंग रिटर्न्स है वो फाइल कर देंगे, ठीक है ना, क्योंकि आपने लिखा हुआ है conditional waiver and reduction of late fees, कि आप 18-19 की कंडीशनल वेवर लेकर आओगे तो हम रुके हुए हैं, तो अब इस नोटिस का क्या जवाब दें? वो कह रहा है रिटर्न फाइल कर दो। हमने कहा अगर रिटर्न फाइल नहीं करेंगे, उनकी कहानी सुनो, वो कह रहे हैं अगर रिटर्न फाइल नहीं करोगे तो सेक्शन 62 में हम टैक्स लाइबिलिटी बना लेंगे। अरे महाशय जी, सेक्शन 62 में तुम कह रहे हो टैक्स लाइबिलिटी बना लेंगे, एक बार सेक्शन 62 पढ़ तो लो कि सेक्शन 62 कब लगता है। सर नॉन फाइलर के केस में लगता है। अरे हाँ भाई, नॉन फाइलर के केस में लगता है, मुझे भी पता है, लेकिन किसका नॉन फाइलिंग? यहाँ पर कहीं पर भी आपने सेक्शन 44 की रिटर्न की बात करी है क्या? तो सेक्शन 62 तब लगता है जब आपकी नॉन फाइलिंग हो सेक्शन 39 की रिटर्न्स या सेक्शन 45 की रिटर्न, मतलब कि फाइनल रिटर्न, ठीक है ना। यहां पर कभी भी सेक्शन 62 लग ही नहीं सकता जब आपकी GSTR-9 की रिटर्न्स हो। तो पहली बात तो नोटिस के अंदर सही चीजें लिखा करो, गड़बड़ चीजें मत लिखा करो, ठीक है। और दूसरी बात, ठीक है ना, इसका जब रिप्लाई दोगे आप तो बोल दो कि भाई प्रेस रिलीज आई हुई है, उसमें बोला कंडीशनल वेवर ऑफ है, ठीक है, और कंडीशनल वेवर ऑफ है तो हम तो उसी का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि अगर मैंने अभी पचास हजार एक लाख रुपए लेट फीस पे कर दी तो तुम मुझे वापस थोड़ी कर दोगे। तो यही रिप्लाई देना, आप मुझे बताना कमेंट बॉक्स में लिखकर। लेकिन सर अगर हम इसे फाइल करेंगे 1 अप्रैल को और 1 अप्रैल को लॉ आ गया कि भाई अब आप 3 साल के बाद इसे फाइल नहीं कर सकते, तब क्या होगा? तो भाई ये आपका रिस्क है, ठीक है ना, कि अगर लो 1 अप्रैल से आ गया कंडीशनल वेवर ऑफ से, इस चीज को ध्यान रखना। यहां पर दो चीज है, लोग बाग वेट किसका कर रहे हैं, लोग बाग वेट कर रहे हैं कंडीशनल वेवर ऑफ का। तो हो सकता है कि 1 अप्रैल से कंडीशनल वेवर ऑफ आ जाए और साथ के साथ ये भी आ जाए कि 3 साल के बाद आप फाइल नहीं कर सकते, तो फिर क्या होगा? तो इसका मतलब गवर्नमेंट आपको फंसा रही है, इस बात को आप समझो। तो ये आपका डिसीजन है, क्योंकि हो सकता है 1 अप्रैल से 3 साल वाली लिमिट ना आए, वो कह दे कि भाई ये वाली जो लिमिट है ये हम जुलाई से लगाएंगे, जुलाई 2023 से लगाएंगे। पता है ना सेक्शन चेंज हो गए, मैगजीन पढ़ते हो ना हमारी, उसमें हमने बताया है कि अब 3 साल की लिमिट लगने वाली है, ठीक है। तो भाई अगर इस तरह का नोटिस आए तो आप इस तरह के नोटिस का रिप्लाई दे सकते हो कि भाई पहली बात तो सेक्शन 62 में आप मेरा कुछ नहीं कर सकते, ठीक है ना, आप कुछ भी नहीं कर सकते। इसके बाद ये कहते हैं कि सर हम ना पेनल्टी लगा देंगे। अरे भाई पेनल्टी कैसे लगा दोगे, जब हमारी लेट फीस चल रही है तो हम लेट फीस पे कर रहे हैं, तो पेनल्टी भी कैसे लगा दोगे? साथ में ही आपको और चीज़ें डरा रहे हैं, ठीक है ना, आपको और चीज़ें डरा रहे हैं। अरे भाई ये वाली लाइनें लिखने की क्या ज़रूरत थी, क्लाइंट को क्यों डरा रहे हो कि तुम्हें जेल हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो भाई इस तरह के नोटिस ना भेजो और नोटिस को सही करके भेजो। आपने नोटिस बिल्कुल सही भेजा है, सेक्शन 46 में लिखा हुआ है कि भाई अगर आपने ANNUAL RETURN FILE नहीं करी तो हम आपको नोटिस भेजेंगे, ठीक है ना। लेकिन आप ये कह रहे हो हम असेसमेंट करेंगे, ये आपने गलत लिखा है। असेसी का क्या है भाई, वो उसके पास ऑप्शन है, या तो लेट फीस के साथ, लेट फीस के साथ अपनी GSTR-9/9C file कर दे, या कुछ दिन वेट कर ले। लेकिन कुछ दिन वेट करने की वजह से अगर सेक्शन आ गया कि तीन साल के बाद फाइल नहीं कर सकते, तो हो सकता है तेरी अट्ठारह उन्नीस की रिटर्न्स ब्लॉक भी हो जाए। समझ में आई मेरी बात या नहीं आई? अगर अट्ठारह उन्नीस की डेट बढ़ गई होगी तो वहां से आप अपने तीन साल काउंट कर लेना, ठीक है ना। तो दोनों चीज़ों में ये आपकी कॉल है, आप क्या करना चाहते हो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना कि आप क्या करना चाहते हो। सर ये सारे सेक्शन कैसे पढ़े हम? तो भाई हमारा GST का लाइव कोर्स चल रहा है, हर संडे टू संडे चलता है, ठीक है, उस कोर्स को ज्वाइन कर लो। तो इस तरह के सेक्शंस सारी चीज़ें बता देंगे कि सिक्सटी टू क्या कहता है, फोर्टी फाइव क्या कहता है, नोटिस कैसे आता है, गलत है या सही है, ये सारी चीज़ें बता देंगे। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। और हाँ, एक लाख अस्सी हज़ार सब्सक्राइबर पूरे करा दिया आपने, उसके लिए thank you आप सभी लोगों का, ठीक है। जो लोग वीडियो देख रहे हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो। Thank you जी, धन्यवाद।